हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के, और उम्मीद करता हूं कि आप लोग एकदम बेहतरीन होंगे और मज़े कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि सिर्फ NCERT से कितने मार्क्स पॉसिबल हैं क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स में। मैं बात कर रहा हूं सीबीएसई बोर्ड की, ठीक है। सो इस बात का जवाब जो है आप अपने सीनियर को अप्रोच करते हैं या टीचर को अप्रोच करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट लोग डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियन रखते हैं इस बात को लेके, और ये बात इस बात पर निर्भर करती है कि उन्होंने कब पेपर दिया था या उन्होंने कब कौन सा पेपर एनालिसिस किया है। लेकिन मैं आज आपको इस बात का जवाब दूंगा बिल्कुल टिपिकली लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड, यानी कि ये जो अभी दो हज़ार तेईस चौबीस का पेपर हुआ है इसमें क्या हुआ था, इसमें कैसे चीज़ें हुई हैं, उसी के आधार पे मैं आपको बताऊंगा, राइट। सो आइए वीडियो को फर्दर प्रोसीड करते हैं। सो, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि class twelfth mathematics special new batch हमारा आ रहा है सफल टू पॉइंट ओ, जो कि आठ जुलाई से स्टार्ट होने जा रहा है, और from nothing to ninety five percent, यानी कि जिन बच्चों की पिछले तीन महीनों में बहुत ज़्यादा खास पढ़ाई नहीं हुई है, एक दो चैप्टर्स किए हैं उन्होंने, अब उनको मैथमेटिक्स की जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है, उनके लिए बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। जुलाई से अपन स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। और बैच के अमेजिंग फीचर्स हैं, regular live classes, recording and notes मिलती हैं आपको, doubt sessions, test, open mic session. इसके अलावा ये जो हमारी टेंशन रहती है कि हम लोग NCERT के अलावा क्या करें, है ना, सो हमको कोई चार किताब करने की जरूरत नहीं है, हम लोग सिर्फ सफल डीपीपीज करते हैं and that is enough to score hundred out of hundred marks. तो ये फ्री पेपर बैक है ना, पेपर फॉर्मेट में आपको जो है D P P free home deliver होती है, राइट, विद the batch. और इस बैच के अंदर जो main all the conceptual lectures will be taken by me only, ठीक है। सो अब सफल टू पॉइंट ओ की हम लोग बात करते हैं तो ये बहुत ही affordable and highest result giving batch है, राइट है क्या। और दोनों की जो प्राइसिंग है, यानी कि सफल two point O batch plus paper back D P P combined one seven four nine fees रहेगी आपकी। और आप सफल थर्टी कूपन कोड लगाना ना भूलें, क्योंकि बच्चा क्या करता है कि सर आपने बैच की प्राइस तो कम बताई थी लेकिन वहाँ पे ऐप पे या वेबसाइट पे ज़्यादा दिखा रहा है। सो आप कूपन कोड अप्लाई ज़रूर करें ना, सफल थर्टी, तब जाके आपको ये प्राइसिंग दिख जाएगी। सो आपको बैच के साथ free paper bag D P P है ना, एंड फ्री होम डिलीवरी, ठीक है। सो इसके अलावा अगर आपको बैच को ज्वाइन करने के लिए कोई भी कोई भी अगर क्वेरी हो, हालांकि आप जब बैच की मोस्ट ऑफ the queries तो जब आप वेबसाइट पे हमारे और ऐप पे जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप सफल टू पॉइंट ओ के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको क्या प्लानर है, किस टाइम क्लासेस हैं, पीसी से लैपटॉप से कैसे ज्वाइन करना है क्लास, वो तमाम बातों का जवाब आपको वहां मिल जाएगा। लेकिन आप इस नंबर पे कॉल करके भी आराम से पूछ सकते हैं, तो हमारे एकेडमिक काउंसलर आपको बेहतरीन जो भी आपकी क्वेरीज होगी उनका सवालों का जवाब देंगे। सो आइए बात करते हैं। सो NCERT पढ़ के class twelfth mathematics C B S E board की बात कर रहा हूं, कितने मार्क्स पॉसिबल हैं, इसको एनालाइज करने के लिए मैंने क्वेश्चन को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक NCERT क्वेश्चन, एक not from N C E R T question. N C E R T questions के अंदर मैंने वो वाले क्वेश्चंस भी लिए जो similar to N C E R T questions थे, मतलब कहने का मतलब ऐसे क्वेश्चंस जो बिल्कुल एनसीईआरटी के अंदर मौजूद हैं, लेकिन अगर आप उनकी जो है थोड़ा सा नंबर चेंज कर दो, लैंग्वेज चेंज कर दो या वेरिएबल चेंज कर दो, तो ऐसे क्वेश्चंस भी मैंने एनसीईआरटी क्वेश्चंस के अंदर ही मार्क किए हैं, राइट। एंड दूसरे टाइप के क्वेश्चंस हैं not from NCERT questions, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस का कोई डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन नहीं है एनसीईआरटी के अंदर, ठीक है ना। सो टोटल पंद्रह क्वेश्चन पेपर थे। एक्चुअली डिफरेंट सीरीज के अंदर डिफरेंट डिफरेंट सेट्स होते हैं। सो, पांच सीरीज थी और पांच सीरीज के अंदर थ्री सेट्स ईच थे। और ये बच्चे कहते हैं कि सर हमारा सेट टफ था, ये था, वो था। मैंने सभी सेट्स का एनालिसिस किया और मुझे पता चला कि भाई ऑलमोस्ट क्वेश्चंस की या तो शफलिंग जो है वो डिफरेंट थी, यानी कि कोई क्वेश्चन पहले पूछ रखा है तो किसी दूसरे सेट में बाद में पूछ रखा है, राइट है क्या, चीटिंग वगैरह को अवॉइड करने के लिए। सो क्वेश्चन ऊपर नीचे थे, बाकी क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सेम थे सभी सीरीज और सभी सेट्स के अंदर, ठीक है ना। तो इसलिए we have randomly picked a जो है एक सीरीज हमने स्टार्ट उठाई sixty five ratio one ratio one, और उसमें हमने सेट वन उठाया, राइट। और वहां पे हमने हर क्वेश्चन को बाकायदा ध्यान से देखते हुए उसमें लेबलिंग करी। और यहाँ पे ये सेक्शन ए के क्वेश्चंस हैं, section B, section C, section D and ये केस स्टडी वाला जो क्वेश्चन का सेक्शन होता है। यहाँ पे N C E R T, not from N C E R T, N C E R T not from N C E R T, इस तरीके से पूरा का पूरा लेबल्ड है। जब हमने इसको पाइवट किया तो हमें जो रिजल्ट मिला वो ये मिला कि result of the analysis is what, कि यार एनसीईआरटी से डायरेक्टली या एनसीईआरटी के जैसे जो सिमिलर क्वेश्चंस थे वो बयालीस मार्क्स के क्वेश्चंस जो हैं वो डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी थे, राइट। तो ये अच्छी बात भी है क्योंकि जो बच्चे ऐसा डरते हैं कि यार सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से मैं पास नहीं होऊंगा क्या, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप एनसीईआरटी पढ़ के बाकायदा आराम से पास हो सकते हैं, राइट। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स के क्वेश्चंस पेपर का एनालिसिस भी आपके साथ शेयर करूंगा, राइट। ये तो दो हज़ार तेईस से चौबीस का है, यानी कि जस्ट रिसेंट ईयर का, तो लेटेस्ट पैटर्न को फॉलो करते हुए जो ट्रेंड है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। Not from NCERT से ये वो क्वेश्चंस हैं जिनका विवरण बिल्कुल भी एनसीईआरटी में नहीं है, जो आप एनसीईआरटी के अंदर आपने नहीं देखे हैं ऐसे क्वेश्चंस। और ऐसे क्वेश्चंस अगर आप लोग डायरेक्टली बोर्ड्स में देखते हैं तो आपके लिए चैलेंजिंग होंगे, क्योंकि वहां पे टाइमर टिक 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 करके चल रहा होता है, राइट। आपका जो घड़ी है, आपका जो समय है वो बहुत तेजी से चल रहा होता है और आपको कोई क्वेश्चन प्रेशर में सॉल्व करना पड़ जाए, स्पेशली तब जब आपने पहले ना सॉल्व किया हो, तो ऐसे अड़तीस मार्क्स स्कोर करना वो चैलेंजिंग हो जाता है। सो, ऐसे में दो तरह के स्टूडेंट्स हैं जो सिर्फ पास होने का क्राइटेरिया देख रहे हैं, उनके लिए N C E R T is more than enough. जो ऑप्शनल में एनसीईआरटी ले लेते हैं, ऑप्शनल में मैथ्स ले लेते हैं, ऐसे स्टूडेंट्स के लिए N C E R T is enough. But अगर आप कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम जो है फॉलो कर रहे हैं जहाँ पे मार्क्स का क्राइटेरिया है, है ना, और आपके खुद के ड्रीम स्कोर हैं, राइट, कि आपको पचानवे परसेंट प्लस स्कोर करना है, ठीक है, तो डायरेक्टली एनसीईआरटी से आपका काम नहीं चल पाएगा। सो मैं पहले ही बता रहा हूं, इसके लिए हमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी में नहीं है बट पीवाईक्यूज में है, एग्जाम्पलर में है, टेंटेटिवली या प्रोबेबिलिस्टिक पूछे जा सकते हैं, ऐसे क्वेश्चंस को हमें पहले से ही एडवांस प्रिपरेशन करनी पड़ेगी और बेहतरीन मॉक टेस्ट वगैरह भी हमको करने पड़ेंगे, सो that कि हम लोग पेपर में ये जो not from N C E R T questions हैं इनको भी हम लोग इजीली सॉल्व कर पाएँ। सो इस तरीके से ये अस्सी मार्क्स बनते हैं, ठीक है। सो गाइज ये था पूरा एनालिसिस और उसका रिजल्ट जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो आप अपनी जो तैयारी है, देखिए इससे डरने की बात नहीं है, हमारे पास इनफ टाइम है, हम अपनी तैयारी को उसी हिसाब से स्विच कर सकते हैं, राइट है क्या। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो स्टूडेंट्स जो है जिनका कुछ ऐसा खास प्रिपरेशन नहीं चल रहा है, राइट, सो प्लीज़ आप लोग सफल two point O batch join कर सकते हैं। नया बैच स्टार्ट हो रहा है, बड़ी अपॉर्चुनिटी है, फ्रेश अपॉर्चुनिटी है और आपको ज़्यादा लोड लेने का नीड नहीं है, राइट है क्या। So everything will be covered in the Safal two point O batch, है ना। और आपको किसी भी रेस्पेक्ट में, किसी भी एंगल में कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे वो फॉर्मेट ऑफ क्वेश्चंस हो, चाहे वो कॉन्सेप्ट्स हो, राइट है, चाहे वो कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स हो, है ना। Everything will be easy for you, है ना, in the Safal two point O batch. तो आप इसमें भी आ सकते हैं, ठीक है ना। सो इसी हिसाब से आपकी प्रिपरेशन को और बेहतरीन करने के लिए मैं और वीडियोस लेकर आता रहूँगा। सो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and love you all बच्चों, बाय बाय।